देखिए, जो खाने के शौकीन होते हैं ना, उनको खाना के साथ कुछ स्पेशल चटपटा सा चाहिए ही चाहिए। ये चटनी, धनिया पत्ती है, हरी मिर्च, कच्चा मूंगफली दाना और ये चना का दाल, लहसुन। अब इसको बनाना कैसे है, इसको देखना होगा। देखिए, गरम कढ़ाई में आपको पहले थोड़ा सा, पहले बादाम को थोड़ा सा फ्राई करेंगे, भूंजेंगे। फ्राई तेल में नहीं, सूखा। इसके बाद दाल, और इसको तब तक आपको भूंजना जब तक ये चटकना बंद ना हो जाए। लगभग ये हो चुका है, इसको निकाल लिया गया कढ़ाई से। इसके बाद इसे पानी में डाला जाएगा। पानी में डालने के बाद अब जो हमने आपको दिखाया था लहसुन, हरी मिर्च, वो सब कुछ देखिए यहाँ पे सिलवट पे आ चुका है। और धनिया पत्ती, धनिया पत्ती, पुदीना, जो भी आप डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, वो आपका चॉइस है। इसके बाद पानी से निकाल कर यहाँ पे मूंगफली और चना का दाल, और इस तरह से सिलवट पे होगा इसका घिसाई। जितना महीन होगा ये उतना स्वादिष्ट होगा। तो ये महीन करने के लिए बीच बीच में पानी डाल डालकर इसको, और जितना महीन होगा ये उतना बढ़ता भी जाएगा। एक और ख़ास बात है इसमें, सिलवट पे पिसा हुआ चटनी हो, मसाला हो, इसका टेस्ट अलग होता है भाई। मेरे पास मिक्सी ग्राइंडर भी है, लेकिन सिलवट का मज़ा कुछ और ही है। अब ये तैयार हो चुका है बिल्कुल बारीक, इसको रख लिया जाएगा कटोरे में। रोटी के साथ, दाल चावल के साथ, दाल चावल सब्जी भी है तो भी ऊपर से चटकारे ले लेकर आप इसको खाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट, हम तो बहुत खाते हैं ये, बहुत मज़ा आता है ये। रोटी के साथ, चावल के साथ, जैसे चाहे वैसे आप इसको खा सकते हैं चटनी।